Hello guys, this is Vijay Kumar Rathod. आज हम जानेंगे कि बहुत ही इफ़ेक्टिव PPT वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए कैसे बनाएं। मैंने ऑलरेडी यहाँ पर एक PPT फोल्डर बना लिया है। मैं राइट क्लिक करूँगा, न्यू पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर PPT सिलेक्ट कर दूँगा। इसका नाम मैं दूंगा डेमो। ओपन करेंगे इसको। यहाँ पर आप फर्स्ट स्लाइड देख सकते हैं। मैं एक और स्लाइड ऐड कर देता हूँ। सपोज़ मैंने यहाँ पर डमी एंट्री कर ली है, ठीक है। यहाँ पर हम चाहें तो फ़ॉन्ट साइज़ बढ़ा सकते हैं। मैं कंट्रोल ए करूँगा और कंट्रोल शिफ्ट और राइट हैंड साइड एरो की जो है वो कीबोर्ड में से यूज़ करूँगा तो फ़ॉन्ट साइज़ बढ़ जाएगी, या तो आप यहाँ से भी उसको एक्सेस कर सकते हैं। मैंने बोल्ड कर दिया और जो भी पर्टिकुलर फ़ॉन्ट कलर है मैंने ब्लैक कर दिया। Let's see the black. Same way मैं यहाँ पर सेकंड स्लाइड पे उसका फ़ॉन्ट साइज़ बढ़ाऊँगा। मैंने 44 प्लस कर दिया और बोल्ड कर दिया। इसको एग्जीक्यूट करेंगे। अगर आप वाइट बैकग्राउंड के साथ ब्लैक ब्लैक जो फ़ॉन्ट है वो यूज़ करेंगे तो भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अगर आप कलर कोई यूज़ करना चाहें तो कलर भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर फर्स्ट स्लाइड पे क्लिक करूँगा, डिज़ाइन पे क्लिक करूँगा, बैकग्राउंड स्टाइल्स ऑप्शन है उसमें से मैं फॉर्मेट बैकग्राउंड ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। सॉलिड फील पे ऑलरेडी क्लिक्ड है, यहाँ से मैं कलर चूज़ करूँगा। मैं यहाँ पर मोर कलर्स में जाऊँगा। मैं यहाँ पर डार्क जो हमारा ग्रीन बोर्ड का कलर रहता है वो मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। ओके पे क्लिक करेंगे, अप्लाई टू ऑल करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जितनी भी स्लाइड्स मैंने बनाई हुई है, या तो मैं और ऐड करूँगा तो उसके अंदर सेम पर्टिकुलर बैकग्राउंड कलर आपको दिख रहा है। मैं यहाँ पर फ़ॉन्ट कलर वाइट की जगह ब्लैक भी कर सकता हूँ। पहले हम वाइट की इफ़ेक्ट देखेंगे, इसको एग्जीक्यूट करते हैं तो आप देख सकते हैं जो भी कंटेंट है वो आप अच्छी तरह से रीडेबल है। इसको भी ब्लैक करेंगे, जो भी पर्टिकुलर फ़ॉन्ट्स हैं उसके अंदर उसका जो कलर रहेगा उसको मैं ब्लैक करूँगा।
अभी इसको एग्जीक्यूट करते हैं तो आप देख सकते हैं कि कंटेंट जो है वो बहुत ही, टेक्स्ट जो है वो बहुत ही क्लियर कट आप देख सकते हैं। जनरली यहाँ पर मैंने दो कॉम्बिनेशन यूज़ किया। जो फर्स्ट टाइटल है मैंने वाइट बैकग्राउंड में यूज़ किया हुआ है, वाइट फॉन्ट यूज़ किया हुआ है, और जो नेक्स्ट पर्टिकुलर कंटेंट है उसको मैंने ब्लैक फॉन्ट में यूज़ किया हुआ है। तो मैं अगर पढ़ा रहा हूँ तो मैं जो भी पर्टिकुलर टॉपिक पे क्लिक करूँगा तो वाइट एरो की वजह से स्टूडेंट जो है वो उसको एक्सेस करने के लिए, देखने के लिए इजी रहेगा। या तो जो भी यूज़र है आपकी PPT एक्सेस कर रहा है तो उसको रीडेबिलिटी बहुत ही अच्छी तरह से मिलेगी। इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरीज हैं तो please do comment in the comment section. Please like and share. Thank you very much.